नमस्कार, Jyotish एक divya prakash चैनल में आप सबका स्वागत है। माँ दुर्गा के देवी सूक्त पाठ से जातक सभी संकटों से मुक्त हो जाता है। महामाया के इस पाठ को करने वाले व्यक्ति को माता रानी की कृपा से ऐश्वर्य, सौभाग्य, आरोग्य तथा अपार धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। आइए हम सब इस पाठ का श्रवण करते हैं। देवताओं ने कहा, देवी को नमस्कार है। महादेवी शिवा को सदैव नमस्कार है। प्रकृति और भद्रा को नमस्कार है। हम लोग भगवती जगदम्बा को नियम पूर्वक नमस्कार करते हैं। रौद्रा को नमस्कार है। नित्या, गौरी एवं धात्री को हमारा बारंबार नमस्कार है। चंद्रिका तथा चंद्र स्वरूपिणी को हमारा नमस्कार है। सुख स्वरूपा को हमारा नमस्कार है। हम लोग शरणागत को कल्याण वृद्धि तथा सिद्धि देने वाली भगवती को नमस्कार करते हैं। राक्षसों तथा राजाओं में लक्ष्मी स्वरूपेण वर्तमान भगवती शिवा को हम नमस्कार करते हैं। दुर्गा दुर्ग संकट से पार करने वाली जगत की सारभूता सर्वकारिणी ख्याति कृष्णा और ध्रुमा को नमस्कार करते हैं। अत्यंत सौम्य तथा अत्यंत रौद्र को हम लोग नमस्कार करते हैं। जगत की आधारभूता तथा जगत कारिणी को हमारा नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में विष्णु माया के नाम से कही जाती है, उसे नमस्कार है, नमस्कार है, उसे बार बार नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में चेतना रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उसे फिर से नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में बुद्धि रूप में स्थित है, उसको नमस्कार है, नमस्कार है तथा उसे फिर से नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में निद्रा रूप में अवस्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है, उन्हें पुनः पुनः नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में क्षुधा रूपेण स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है।
जो देवी सभी प्राणियों में छाया रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में शक्ति स्वरूप में विराजमान है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है, फिर भी उन्हें नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में तृष्णा रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में क्षमा रूप में विराजमान है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में जाति रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर भी नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में लज्जा रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में शांति स्वरूप में विराजमान है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें फिर से नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में श्रद्धा रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में कांति स्वरूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में लक्ष्मी स्वरूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में वृत्ति रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में स्मृति रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में दया रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में तुष्टि रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है, उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में मातृ रूप में स्थित है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी सभी प्राणियों में भ्रांति रूप में विद्यमान है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी समस्त प्राणियों में इंद्रियों के अधिष्ठात्री रूप में विराजमान है तथा समस्त भूतों में व्याप्त है, उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा उन्हें बार बार नमस्कार है। जो देवी इस समस्त संसार में ज्ञान रूप से व्याप्त होकर स्थित है उन्हें नमस्कार है, नमस्कार है तथा बार बार नमस्कार है। देवताओं ने अपने अभीष्ट की प्राप्ति हो जाने से जिनकी स्तुति की थी तथा देवराज इंद्र ने बहुत दिनों तक जिस परमेश्वरी की सेवा की थी, परम कल्याण की साधना भूत में वह ईश्वरी हमारा मंगल करे तथा हमारी समस्त आपत्तियों को दूर करे। इस समय प्रचंड दैत्यों के सताए गए हम देवतागण जिस परमेश्वरी को नमस्कार करते हैं तथा जो भक्तिपूर्वक स्मरण किए जाने पर अपने भक्तों के संकट को क्षण में दूर कर देती है, वही जगदम्बा हमारे समस्त संकटों को दूर करे। देवी सूक्त संपूर्ण।